हाई वेमिनिंस कैसे हो आप सब आईए आज फिर से हम लोग बात कर लेते हैं आज मेरी फिर से इच्चा हुई कि आप लोगों से बात किया जाए तो कैसी है तबियत मुझे लगता है कि कल से कंडिशन कुछ सही नहीं होगी हाट चक्रा में तेंशेशन हो रहागा बहुत जाद वीकनेस फील हो रहा होगा बिना काम कि यही ठक जा रहे होगे सांस लेने में दिक्कत हो रही होगी सांसे तेज चल रही होगी खासकर यह कंडिशन शाम से जादा हो रही होगी तो यह हाट चक्रा बैलेंस हो रहा है हाट चक्रा पे आपके काम चल रहा है आपके डियम के जादा आप दोनों की तो और पास्ट के भी जो भी जितने मतलब बुरे-बुरे सारे वूंट्स हैं और ट्रामास है सारा मतलब अभी सब की क्लिंजिंग चल रही सब की कंडिशन अभी ऐसी है कि फिर डीने पर भी काम चल रहा है और आपके अपर चक्राज पर काम चल रहा है डी-एम के लोर चक्राज पर काम चल रहा है वुल सारे की क्लिंजिंग हो रही है यूनिवर्स के तवारा तो इसलिए आपकी ये कंडिशन है आप ज्यादा तर डी-एम की इनरजी पिक कर रहे हो इमोशनल हो रहे हो इमोशनल तो करीब आप चार-पांच दिनों से हो रहे हो तो इमोशनल बहुत हाई हो जा रहे है आपके वैसे आप अपनी एनरजी में सही हो आपकी इनरजी भी हाई है बट कभी-कभी आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रहा हो अचानक से रोने के इच्छा हो रही है मतलब ऐसा फिल हो रहा है कि मैं बहुत जोर से चला-चला के हो लेकिन रोना बाहर नहीं आ रहा है ऐसी भी कंडिशन है कुछ-कुछ फेमिनन तो रो भी दे रही होगी और बहुत मतलब अलोन बहुत अलोन फील हो रहा होगा ऐसा लग रहा होगा जैसे मैं अकेली हूँ मेरा कोई नहीं भगवान ही सर्फ ओही है उपर वाला और कोई नहीं है तो इसको बैलन्स करने की ज़रूरत है सेवन चक्रा बैलन्स बिलकुल करते रहो आप सेवन चक्रा में डिशन बहुत ज़रूरी है अभी कीजे क्योंकि अभी जो स्थितियां है वो अभी ऐसी स्थिति है कि डियेम भी बहुत स्यादा अलोन फील कर रहे है वैसे वो भी बैलन्स है आप दोनों की इन यांग और जा बैलन्स की तरफ जाने वाली है दोनों की बैलन्सिंग होने वाली है लेकिन फिर भी अभी जो कंडिशन है उसके लिए आप पानी पियो जादा से जादा पानी पियो क्योंकि अभी आपके आईज में फिर से धुनलापन बीच में तो ठीक हो गया होगा लेकिन अपसे फिर से आपको बलॉरी आइज विजन दिख रहा होगा और वीक्नेस सास लेने में प्रॉबल्म की और हाट चक्रा में भी प्रॉबल्म मतलब हाट पेंड चेस्ट पेंड बाजूप में पेंड हो रहा होगा ये कल से ज़्यादा प्रॉब्लिम बढ़ गई होगी तो आप इसको मतलब कुछ बढ़ा ना समझे जब तक कुछ ऐसा अगर पहले से कोई प्रॉब्लिम ना हो तो इसको कुछ बढ़ा नहीं समझेंगे आप लोग ये सब ही अभी चक्राज जो चल रही है आपके चक्राज भी और आपके डीम के चक्राज भी उनके भी सारे चक्राज पर काम चल रहा है तो ये सब उसी का मतलब असर है इसलिए आप इसको थोड़ा मतलब घबडाएंगे नहीं कि क्या हो रहा है तो इसको आप नॉर्मल लेके चलेंगी लेकिन हाँ, रेस्ट कीजे पानी पीजे खुद पे ध्यान दीजे और हाई वैबरेशन में रहिए चुकि मेड़ेशन करोगे तो सारा बैलेंस होता जाएगा अगर एकी हीलिंग आती है तो आप खुद को एकी से हील करो, और अकलिंज करो, क्योंकि ये सब साथ साथ हो रहा है, प्लस साथ में आपके एनिमेज भी तो आपके पीछे लगे हुए हैं, वो कहाँ चैन से बैठे हैं, उन्होंने भी तो अपना ब्लैक मैजिक, वाइड मैजिक जो भी करना होता है, वो करी रहे हैं तो उनसे भी तो बचना है इसलिए अपनी सुरक्षा भी करनी है, और आपके डियम जो है, वो तो खेर चली ही रहे हैं, उनकी भी एगो हाई अभी अभी भी उतनी एगो महलब यो इगो डाउन होई हैं, लेकिन फिर भी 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 उनकी पूरी तरसे खतम नहीं हुए है अभी भी वो करमी के साथ entertainment में लगे है करमी को उनको entertain कर रही है और अभी भी वो करमी को priority दे रहे हैं बहुत सारे DM लेकिन फिर भी अब उनको ड्रीम में और एंजल्स के दोरा मेसेज़स मिल रहे हैं कि एक कनेक्शन कुछ विशेश है वो कभी दर कभी दर लब सोच रहे हैं कि क्या करूँ कैसे करूँ करना है लेकिन जो कंडिशन की लाइफ में बनी हुई है उससे वो समझने पा रहे कि कैसे किया जाए कोई मतलब कुछ भी नहीं है जैसे जैसे चक्राज बैलन्स होते जाएंगे डिवाइन डैमिंग आता जाएगा वो सब स्टाट आउट हो जाएगा तो इसलिए मैं आप से यही कहूंगी कि आप रेस्ट करो पानी पियो और अपने चक्राज पर काम करते रहो बैलन्स करो सेवन चक्राज मेडिटेशन करते रहो तेंक यू